जैसा कि आप सभी को पता होगा, IGNOU ने जनवरी 2024 सेशन का री रजिस्ट्रेशन बंद कर दिया है और ऐसे में आप में से ज़्यादातर स्टूडेंट का ये सवाल है कि जुलाई 2024 सेशन का री रजिस्ट्रेशन कब से Start होगा। तो आज मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूं कि IGNOU के तरफ से जुलाई 2024 सेशन का री रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट किया जा सकता है, जुलाई 2024 सेशन में आप री रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो इसमें आपका कितना पैसा लगेगा और सबसे इंपॉर्टेंट री रजिस्ट्रेशन होता क्या है। तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले जुलाई 2024 सेशन का जब री रजिस्ट्रेशन Start होगा तो इसमें ऐसे कौन-कौन से स्टूडेंट है जिन्हें री रजिस्ट्रेशन करना होगा, जो एलिजिबल स्टूडेंट है उनके बारे में मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से डिटेल में बता दूंगा। सबसे पहले जब जुलाई 2024 सेशन का री रजिस्ट्रेशन Start होगा तो इसमें आपका कितना पैसा लगेगा जब आप नेक्स्ट ईयर या फिर नेक्स्ट सेमेस्टर का री रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, यानी कि नेक्स्ट ईयर या फिर नेक्स्ट सेमेस्टर में जब आप एडमिशन लेंगे। तो उसके लिए आपको इस वाले पेज पर आ जाना है, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है, यहाँ से आप फीस का डिटेल चेक कर सकते हैं। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा IGNOU re registration फीस, यहाँ पर आपको एक लिंक मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा IGNOU का। आपका जो भी प्रोग्राम कोड है वो आप यहाँ पर डालेंगे और यहाँ रीड मोर पर क्लिक करेंगे और नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको बता दिया जाता है कि पर ईयर आपको कितने पैसे देने होते हैं। तो यहाँ पर ये जो पैसे बताए जाते हैं यही रहता है आपका री रजिस्ट्रेशन का भी फीस। मान लीजिए कि आपका कोई और प्रोग्राम है, जैसे कि मैंने यहाँ पर डाला एम ए हिस्ट्री का, रीड मोर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये जो आपको बताया जाता है यही रहता है आपका री रजिस्ट्रेशन का भी फीस। और अब हम बात करते हैं कि IGNOU के तरफ से जुलाई 2024 सेशन का री रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट किया जा सकता है। तो ये मैं आपको प्रीवियस सेशन के अकॉर्डिंग बताऊंगा जिससे कि आपको एक अंदाजा लग सके। तो IGNOU में जो जुलाई सेशन का री रजिस्ट्रेशन Start होता है वो ज्यादातर मई के महीने में स्टार्ट कर दिया जाता है। तो जुलाई 2024 सेशन का भी जो री रजिस्ट्रेशन है वो आपका 6 मई के बाद और 20 मई के बीच में कभी भी स्टार्ट किया जा सकता है। ध्यान रखिए 6 मई के बाद और 20 मई के बीच में, इन तारीखों के बीच में कभी भी स्टार्ट किया जा सकता है। और बाई चांस अगर मई में किन्हीं कारणों की वजह से री रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं होता है जुलाई 2024 सेशन का, तो जून के फर्स्ट वीक में स्टार्ट कर दिया जाएगा। जब स्टार्ट हो जाएगा तो मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से पूरा डिटेल में बता दूंगा कि किस तरीके से आपको री रजिस्ट्रेशन वगैरह करवाना होता है, किस तरीके से फॉर्म वगैरह फिलअप करना होता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो डालूं आपको तुरंत से नोटिफिकेशन मिल जाए। और अब हम लास्ट में बात करते हैं री रजिस्ट्रेशन के बारे में। तो ये री रजिस्ट्रेशन क्या होता है ये मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाऊंगा, फिर आपको समझ में आ जाएगा। री रजिस्ट्रेशन का अगर मैं आपको एक लाइन में बताऊं तो इसका मतलब होता है कि एक क्लास से दूसरे क्लास में एडमिशन, यानी कि आप फर्स्ट ईयर में है तो फिर आपको सही टाइम आने पर सेकेंड ईयर में एडमिशन लेना होगा। अब देखिए अदर यूनिवर्सिटी में क्या होता है कि पहले आपको एडमिशन लेना होता है, फिर आपको एग्जाम देना होता है। एग्जाम या तो आपका ईयरली बेस्ड होता है या फिर सेमेस्टर बेस्ड होता है और जब रिजल्ट आता है तो इसमें आप या तो पास हो जाते हैं या फिर फेल हो जाते हैं। और नेक्स्ट क्लास में आपको एडमिशन कब मिलता है? जब आप पास हो जाते हैं तो ही नेक्स्ट क्लास में एडमिशन मिलता है, लेकिन अगर आप फेल हो जाते हैं तो फिर आपको नेक्स्ट क्लास में एडमिशन नहीं मिलता है, आप उसी क्लास में रह जाते हैं। लेकिन वही बात करें हम IGNOU की, तो IGNOU में अलग रहता है। IGNOU में आपको एडमिशन लेना होता है और उसके बाद सही टाइम आने पर आपको री रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। अगर आप ईयरली बेस्ड प्रोग्राम में एडमिशन लेते हैं तो जब आप एडमिशन लेते हैं तो उसके एक साल बाद आपको सेकेंड ईयर में एडमिशन लेना होता है, यानी कि सेकेंड ईयर का री रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। और अगर आप सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम में एडमिशन लेते हैं तो हर छह महीना बाद आपको अगले सेमेस्टर का री रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। और इसमें भी क्या है कि मान लीजिए कि री रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद जब आपका एग्जाम होता है तो आपका जो एग्जाम है या तो ईयरली बेस्ड होता है या फिर सेमेस्टर बेस्ड होता है। रिजल्ट आता है तो इसमें आप या तो पास होते हैं या फिर फेल होते हैं। और इसमें नेक्स्ट क्लास में एडमिशन कैसे मिलता है? अगर आप एग्जाम में पास हो जाते हैं तो आपको नेक्स्ट क्लास में एडमिशन मिल जाता है। लेकिन IGNOU में खास बात यह है कि अगर आप एग्जाम में फेल हो जाते हैं या फिर एग्जाम देने के लिए नहीं जाते हैं तो भी आपको नेक्स्ट क्लास में एडमिशन मिल जाता है। जिस सब्जेक्ट में आप फेल हो जाते हैं या फिर जिसका एग्जाम आप नहीं देते हैं उसका एग्जाम फिर आप अगले सेशन में दोबारा से दे सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।